Hello friends, welcome to Run My Store. Guys, आप लोग की बहुत क्वेरीज आ रही थी कि WhatsAppbutton API कब आएगा। सो गाइस, फाइनली हमने लॉन्च कर दिया है। अब आप भी WhatsAppbutton API का यूज़ अपने बिजनेस के लिए कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये एपीआई बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है। यदि आपके पास लैपटॉप या पीसी नहीं है तो आप इसे मोबाइल से भी ऑपरेट कर सकते हैं और इस एपीआई को आप बिलिंग सॉफ्टवेयर, अपने वेबसाइट एंड अपने सीआरएम से भी इंटीग्रेट कर सकते हो। सो गाइस, ये हमारा WhatsAppbutton API का इंटरफेस है, जहां से हम बल्क मैसेज भी सेंड कर सकते हैं और ऑटो चैटबॉट का यूज़ करके अपने बिजनेस को ऑटोमेट भी कर सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपके इसके सारे ऑप्शंस के बारे में बताता हूँ। ये dashboard, device, basic sender, pro sender, chatbot, API, add on, disabled, ये सारे इसके ऑप्शंस अवेलेबल है, जिस सारे ऑप्शंस का हम यूज़ करेंगे। ठीक है, सो इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप अकाउंट से इसको ऐड करना पड़ेगा। व्हाट्सएप अकाउंट ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको इस क्यूआर कोड को स्कैन करना पड़ेगा। सो गाइज, इस क्यूआर को स्कैन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने बिजनेस व्हाट्सएप ओपन करना पड़ेगा। व्हाट्सएप ओपन करने के बाद आपको राइट साइड के अपर कॉर्नर में थ्री डॉट्स हो रहा है, इस डॉट पे क्लिक करना है और देखिए नीचे में आपको हो रहा है लिंक्ड डिवाइस, लिंक डिवाइस पे क्लिक करना है और देखिए लिंक डिवाइस के नीचे है मल्टी डिवाइस बीटा, तो इस बीटा पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आप देखिए सबसे नीचे ज्वाइन बीटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस देख सकते हैं बीटा ज्वाइन हो चुका है। अब इसको बैक आना है। बैक करने के बाद देख सकते हैं multi device beta join join हो चुका है। अभी लिंक का डिवाइस पे क्लिक करना है। लिंक का डिवाइस पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेना है। फ्रेंड्स, जैसे स्कैन करेंगे आपका अकाउंट यहाँ पे ऐड हो जाएगा। जैसे फ्रेंड्स अकाउंट ऐड होगा यहाँ पे डन का ऑप्शन आपको शो हो जाएगा कि आपका अकाउंट ऐड हो चुका है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि हमारा अकाउंट यहाँ पे ऐड हो चुका है। फ्रेंड्स, अकाउंट ऐड हो जाने के बाद अब हम इसका यूज़ करेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि इस WhatsAppbutton API का यूज़ करके कैसे हम बल्क मैसेज सेंड कर सकते हैं। That means एक साथ बहुत सारे मैसेजेस कैसे सेंड कर सकते हैं। सो, आपको बल्क मैसेज सेंड करने के लिए सबसे पहले बेसिक सेंडर में जाना होगा। बेसिक सेंडर पे जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, कॉल टू एक्शन बटन पे जाना पड़ेगा। ठीक है, बल्क मैसेज सेंड करने के लिए कभी कभी क्या होगा कि आपका बल्क मैसेज नहीं जाएगा, उस केस में क्या करना होगा, फिर से आपको डैशबोर्ड में आना है और डैशबोर्ड में आने के बाद यहाँ पे देखिए सेटिंग का ऑप्शन हो रहा है, तो सेटिंग में पहले एक्टिवेट कर लेता हूँ। सेटिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए चैटबॉट एक्टिव और एक्टिव कर देना। ठीक है, और इसको सेव कर लेना। देखिए चैटबॉट है तो चैटबॉट जब यूज़ करेंगे तो इसको एक्टिवेट करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो इसको एक्टिवेट करने के बाद फ्रेंड्स अब हम जाएंगे बेसिक सेंडर पे।
बेसिक सेंडर पे जाएंगे और यहाँ पे हम बल्क मैसेज सेंड करने के लिए सबसे पहले देख सकते हैं कॉल टू एक्शन बटन पे जाना है, ठीक है। कॉल टू एक्शन बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि numbers line by line, that means आपका एक नंबर एक ही लाइन में होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद अभी आपको बता रहा है मैसेज बॉडी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मैसेज जो भी डालना है मैसेज डालेंगे। उसके बाद बटन बनाना है, कितना आपका बटन है, क्या सर्विसेज है, सारा बटन्स बनाने हैं, ठीक है। कि आप क्या कॉल टू एक्शन बटन डालना चाहिए। जैसे कि आप बल्क मैसेज सेंड करोगे तो जरूर आप कुछ ना कुछ अपने प्रोडक्ट या सर्विस को प्रमोट करोगे, तो उस पर सर्विस को या प्रोडक्ट को प्रमोट करने के लिए उसके लिए क्या क्या कॉल टू एक्शन बटन हो सकते हैं। जैसे अगर आप कोई प्रोडक्ट का प्रमोशन कर रहे हो तो आप वहाँ पे कॉल टू एक्शन बटन में दोगे कि परचेस नाउ, सी डेमो या कुछ ऐसा कुछ दोगे ताकि लोग उससे इंटरेक्ट हो और आपका प्रोडक्ट बिके, ठीक है। तो इस तरह से आप कुछ कॉल टू एक्शन बटन देंगे। उसके बाद फुटर डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे सबमिट करेंगे तो मैसेज चला जाए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे नंबर ले आता हूँ। फ्रेंड्स, आपका जो भी डेटा है और जो भी मैसेज है उसको एक्सेल शीट में बना के रखिए ताकि जब आप बल्क मैसेज सेंड करो तो आपको परेशानी नहीं हो, ठीक है। फ्रेंड्स, मैसेज बॉडी के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है कॉल टू एक्शन बटन का। जैसे कि आपका कोई सर्विस है या कोई प्रोडक्ट है उसको प्रमोट कर रहे हैं तो उसके लिए क्या suitable call to action button हो सकते हैं वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ताकि आपका जो कस्टमर होगा वो डायरेक्ट व्हाट्सएप से ही परचेस कर सकता है या डेमो वीडियो रहेगा तो वीडियो देख सकता है। अपने अगर वेबसाइट पे ट्रैफिक भेजना चाहते हैं तो वेबसाइट पे ट्रैफिक आ सकता है, कुछ सर्विसेज सेल करना चाहते हैं तो सर्विसेज भी सेल हो जाएगा। इस तरह से आपको कॉल टू एक्शन बटन्स बनाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कॉल टू एक्शन बटन बनाने के लिए आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, ठीक है। आप multiple call to action button बना सकते हैं लेकिन दो ऑप्शंस का ही यूज करके बनाएंगे। देखिए यहाँ पे क्लिक करना है, एक है लिंक बटन, एक है कॉल बटन, ठीक है। लिंक बटन मतलब क्या होता है कि आप मल्टीपल लिंक्स डाल सकते हैं, ठीक है। आप 10 15 जितने लिंक्स डालने हैं लिंक डाल सकते हैं। उसके बाद कॉल, वो जितने चाहे उतने सारे नंबर्स पे कॉल करवा सकते हैं। दैट मीन्स आप एक तो लिंक डालेंगे और दूसरा नंबर डाल के कॉल करवा सकते हैं। अगर आप लिंक डालेंगे तो लिंक बटन रहने दीजिए और यहाँ पे नाम क्या हो सकता है लिंक बटन का, जैसे बाय नाउ, डेमो वीडियोस, ठीक है। जैसे मैं डेमो वीडियोस डालता हूँ तो यहाँ पे लिंक अगर आप सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पे आपको क्या डालना है, लिंक ही डालना है। सो यहाँ पे आप लिंक सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। डेमो वीडियो का जो भी लिंक है यूट्यूब से लिंक कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आप चाहते हैं कि नहीं कॉल भी आना चाहिए, लोग कॉल भी करें, तो आपको फिर से प्लस आइकन पे क्लिक करना है। कॉल कराने के लिए फ्रेंड्स यहाँ देखिए अभी लिंक बटन है तो लिंक बटन नहीं कॉल बटन डालना है और कॉल बटन का नाम आप जो भी चाहे वो रख सकते हैं। जैसे कॉल ना है तो कॉल ना ही दिखेगा उनको व्हाट्सएप पे, ठीक है। उसके बाद अभी आप यहाँ पे उसका फ़ोन नंबर डाल दीजिए, ठीक है। फ़ोन नंबर डालने के बाद और आपको लिंक या बटन्स डालने हैं तो आप इजीली डाल सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है फुटर का। आप अपने फुटर में अपने ब्रांड का नाम यूज़ सकते हैं या कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अपने ब्रांड का ही नाम यूज़ करूंगा, Run My Stores, ठीक है, मैं अपने ब्रांड का नाम यूज़ करूंगा। और यहाँ पे देख सकते हैं delay between message, that means एक मैसेज और दूसरे मैसेज के बीच में कितना टाइम गैप रहना चाहिए, ठीक है। तो आप चाहे तो जीरो भी रख सकते हैं, चाहे तो फाइव सेकेंड्स भी रख सकते हैं। तो मैं बोलता हूँ आप फाइव सेकेंड्स रखो, ठीक है, और यहाँ सबमिट पे क्लिक करो। फ्रेंड्स जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे सारे जो भी नंबर्स है सारे नंबर्स पे ऑटोमेटिक मैसेजेस चला जाएगा। सो फ्रेंड्स अब मैं दिखाता हूँ कि सारे नंबर पे मैसेज गया है या नहीं। सो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने चार मैसेज सेंड किया था, चारों मैसेज यहाँ पे जा चुका है। और यहाँ पे आपको ये भी दिखाई देगा कि देखिए कॉल टू एक्शन बटन के साथ शो हो रहा है कि देखिए you are at right platform looking for WhatsApp chat bot and business automation, ठीक है। यहाँ पे डेमो वीडियो, अगर डेमो वीडियो देखना है तो डेमो वीडियो पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट डेमो वीडियोस होगा यूट्यूब पे। अगर कॉल करना चाहता है तो डायरेक्ट कॉल भी कर सकता है। जैसे मैं डेमो वीडियो पे क्लिक करता हूँ तो डायरेक्ट यहाँ पे देख सकते हैं opening link in new window, go पे क्लिक करूँगा तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं ये यूट्यूब में ओपन हो चुका है, ठीक है। उसके बाद अगर फ्रेंड्स आप चाहते हैं कि नहीं डायरेक्ट कॉल करें तो डायरेक्ट कॉल नाउ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे ये लैपटॉप है तो लैपटॉप में कॉल सपोर्ट नहीं करेगा, अगर मोबाइल रहता है तो ईजिली कॉल चला जाता है, डायरेक्ट कॉल का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये था हमारा WhatsApp button API bulk message sending. I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। फ्रेंड्स उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट ऑप्शन है वो है चैटबॉट का, ठीक है। चैटबॉट पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं चैटबॉट का इंटरफेस आ चुका है। तो सबसे पहले हम चैटबॉट क्रिएट करेंगे। चैटबॉट क्रिएट करने के लिए यहाँ पे देखिए ऐड न्यू पे क्लिक करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्विक रिप्लाई सेट करेंगे। क्विक रिप्लाई क्या होता है कि अगर कोई कस्टमर आपके व्हाट्सएप पे आता है और व्हाट्सएप पे as for example like hi send करता है या हेलो सेंड करता है तो उसके बदले में उसको क्या रिप्लाई जाना चाहिए, क्या मैसेजेस जाना चाहिए। देखिए आपके व्हाट्सएप पे वही लोग आपको हाय हेलो सेंड कर सकते हैं जो आपका मे बी कस्टमर हो सकता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, क्विक रिप्लाई ऐड करेंगे और क्विक रिप्लाई में हमारे जो भी सर्विसेज है सारी सर्विसेज को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ओके, सो सबसे पहले मैं क्विक रिप्लाई पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे देख सकते हैं कीवर्ड फॉर रिप्लाई मैसेज, मतलब आपका कस्टमर क्या सेंड करेगा, क्या ऐसा रखना चाहते ताकि वो सेंड करे तो उसके बदले आपको रिप्लाई जाएगा। एज फॉर एग्जांपल जैसे कि आपका कस्टमर आपको सेंड किया हाय, ठीक है, हाय आपको सेंड किया तो हाय के बदले आप क्या उसको रिप्लाई करना चाहते हो। सो मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। पेस्ट करने के बाद अब आपको लगता है कि नहीं मेरा जो कस्टमर रहेगा उनके नाम से मैसेज जाना चाहिए, मतलब नाम से मैसेज जाता है तो अच्छा लगता है कस्टमर को, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो नेम का सेक्शन है इसको कॉपी कर लेंगे और कॉपी करके यहाँ पे हम क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। अभी कोई मैसेज करेगा तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि हेलो, उसके यहाँ पे उसको मैसेज रिप्लाई में जाएगा हेलो, उसका नाम जाएगा और you are at right platform looking for WhatsApp chatbot and business automation, ये मैसेज उसको जाएगा रिप्लाई में, ठीक है, ये मैसेज होगा। अब फ्रेंड्स आपका जो भी सर्विसेज है, ठीक है, सारे सर्विसेज को आप ऐड कर दीजिए, यहाँ पे बटन के फॉर्म में ऐड कर दीजिए, ताकि अगर आपके कस्टमर को कुछ भी सर्विस की नीड रहेगी तो वहाँ पे क्लिक करके और वो अपना इंटरेस्ट शो करेगा, आपको मैसेज सेंड करेगा। तो कैसे बटन ऐड करेंगे, बटन ऐड करने के लिए यहाँ पे देखिए जो भी आपका बटन्स का कीवर्ड है आप डाल दीजिए, जैसे कि व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई है तो व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो बटन होगा, सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे अपने सर्विसेज का बटन ऐड कर दिया, जैसे WhatsApp cloud API, WhatsApp bulk SMS service, Google data structure, WhatsApp chatbot with button. आपका जो सर्विस है वो आप ऐड कीजिए, ठीक है। ऐड करने के बाद यहाँ पे आप फूटर डालना है कि फूटर में क्या जाना चाहिए, तो मैं अपने ब्रांड का नाम यूज़ करूँगा Run My Stores, ठीक है, यहाँ ब्रांड का नाम यूज़ कर लूँगा। आप देखिए मतलब डिले कितना होना चाहिए, अगर किसी ने हाई सेंड किया आपको तो कितने सेकंड्स बाद उसको ये रिप्लाई जाना चाहिए, तो मैं जीरो रखूंगा यहाँ पे, क्योंकि उसको जस्ट ही रिप्लाई जाना चाहिए। क्विक रिप्लाई है तो जीरो सेकंड्स में ही मतलब तुरंत रिप्लाई जाए उसको। आप यहाँ पे देख सकते हैं सबमिट एज अ बटन और सबमिट एज अ लिस्ट। ये क्या रहता है कि अगर आप submit as a button use करते हो तो यहाँ वहाँ पे बहुत सारे बटन शो होंगे, ठीक है। जैसे कि फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से उसको बटन शो होंगे। अगर आप लिस्ट करेंगे तो बहुत सारा लिस्ट शो होगा, ठीक है। तो बटन थोड़ा प्रोफेशनल शो हो रहा है, मैं बटन का ही यूज़ करूंगा और सबमिट एज अ बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका क्विक रिप्लाई सेव हो चुका है। अगर किसी ने आपको हाई सेंड किया तो उसको ये रिप्लाई जाएगा, ठीक है, विथ बटन जाएगा। तो मैं एक बार चेक करके देख लेता हूँ कि यहाँ जाता है या नहीं। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं हाई सेंड करूँगा और देखते हैं रिप्लाई में आता है या नहीं। जैसे मैंने हाई यहाँ पे सेंड किया तो फ्रेंड्स देखिए रिप्लाई मुझे आया हेलो डिजिटल के star digital marketing agency, you are at right platform looking for WhatsApp chatbot and business automation. और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने चार बटन्स भी ऐड किया था, तो यहाँ पे चार बटन्स भी आ गया है, ठीक है। इस तरह से फ्रेंड्स हम क्विक रिप्लाईज ऐड करेंगे। फ्रेंड्स क्विक रिप्लाईज ऐड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, चैट बोर्ड का यूज़ करेंगे। चैट बोर्ड का यूज़ करने के लिए क्या करेंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करना है, ठीक है, यहीं पे ऐड न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पे कॉल टू एक्शन बटन को यूज़ करना है। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये कॉल टू एक्शन बटन है। अगर कोई आपको बोलता है कि व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई, that means इस कॉल टू एक्शन बटन पे क्लिक करता है, तो उसके बदले आपको क्या रिप्लाई जाना चाहिए। जैसे आपका कस्टमर व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई पे क्लिक करता है, दैट मीन्स उसको नीड है व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई का, तो उसके बदले आप क्या मैसेज सेव करके रखते हो ताकि उसको रिप्लाई जाना चाहिए, ठीक है।
तो अब हम कॉल टू एक्शन बटन का आंसर सेट करेंगे। फ्रेंड्स सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्विक बटन ऐड करेंगे। क्विक बटन में जितने भी मेरे सर्विसेज रहेंगे सर्विसेज का कॉल टू एक्शन बटन बना देंगे, ठीक है। कॉल टू एक्शन बटन बनाने के बाद हम क्या करेंगे, जितने भी कॉल टू एक्शन बटन रहेंगे उसका अब मुझे रिप्लाई सेट करना है, ठीक है। तो कॉल टू एक्शन बटन के लिए रिप्लाई करने के लिए सेट करने के लिए आप देखिए कॉल टू एक्शन बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए कीवर्ड्स क्या हो सकते हैं, तो आपका कीवर्ड्स क्या है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं आपका कीवर्ड है व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टाइप करूंगा WhatsApp cloud API. So friends आप देख सकते हैं यहाँ पे WhatsApp cloud API, that means हमारा जो first call to action button है व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई, इसके लिए मैं क्विक रिप्लाईज बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले दिया है व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई, उसके लिए हमारा जो मैसेज है ये मैसेज है, किसी ने ये सेंड किया, इस पर क्लिक करके सेंड किया, that means cloud API पे क्लिक करके सेंड किया, तो उसके लिए ये मैसेज उसको जाएगा, ठीक है। तो इसको मैसेज को अच्छा बनाने के लिए आप यहाँ पे उसका नाम के साथ ऐड कर सकते हो, नाम के साथ मैसेज उसको सेंड कर सकते हो। तो मैं हे डाल देता हूँ, हे, फिर उसका नाम आएगा यहाँ पे, नाम को बोल्ड करना है तो आप स्टार ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। इस तरह से उसको मैसेज जाएगा। अब ये आया, ठीक है, कॉल टू एक्शन बटन। तो इसके लिए आपका वीडियो है, कोई डेमो वीडियो है, या आप डायरेक्ट परचेज कराना चाहते हो या कॉल करवाना चाहते हो, क्या करवाना चाहते हो, आप इसके लिए भी बटन ऐड कर सकते हो। उसके लिए देख सकते हैं यहाँ पे लिस्ट है बटन का, लिंक बटन डालना चाहते हो, अगर आप इसका डेमो है तो आप डेमो ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं डाल दूंगा डेमो, वो डायरेक्ट जाके वीडियो देख सकता है। तो यहाँ पे मैं डेमो लिंक डाल देता हूँ। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कॉल टू एक्शन बटन भी यूज़ कर लिया है कि अगर किसी ने व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई मुझे सेंड किया तो उसको ये मैसेज जाएगा, उसके मैसेज के नीचे में ये सारे ऑप्शंस उसको कॉल टू एक्शन बटन के रूप में शो होगा। जैसे डेमो वीडियो, अगर उसको डेमो देखना रहेगा डेमो पे क्लिक करके डेमो वीडियो देख सकता है। अगर उसको परचेस करना रहेगा तो डायरेक्ट वो परचेस भी कर लेगा, अगर उसको डायरेक्ट कॉल करने का रहेगा तो कॉल भी डायरेक्ट कर लेगा। उसके बाद यहाँ पे फुटर, तो मैं अपने ब्रांड का नाम यूज़ करूँगा, ठीक है, यूज़ कर लिया। अब यहाँ पे डिले कितना रखना चाहते हैं, मैं जीरो रखूँगा क्योंकि कोई कोई प्राइस है। अब मैं यहाँ पे सबमिट कर देता हूँ, ठीक है। सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स अब हम देखते हैं कि सच में आता है या नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं सबसे पहले हाई सेंड करूँगा, मैं सब शुरू से आपको दिखाता हूँ, ठीक है। जैसे हाई सेंड किया तो ये आया मैसेज, ठीक है। अब आप व्हाट्सएप क्लाउड एपीआई के बारे में जानना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स इसके लिए भी आपको रिप्लाई आ गया जो मैंने अभी बताया। आप भी आपको इसका डेमो देखना है या बाय करना है या कॉल करना है तो आप यहाँ से फिर कॉल टू एक्शन बटन को यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपको कॉल करना है तो डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, बाय करना है तो डायरेक्ट बाय कर सकते हैं, और डेमो वीडियो देखना है तो डायरेक्ट डेमो वीडियो देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स आई होप कि आपको चैटबॉट बटन एपीआई आपको अच्छा से समझ में आया होगा और ये भी समझ में आया होगा कि आप कैसे अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हो, कैसे आप बिना अपने इन्वॉल्वमेंट को आप अपने बिजनेस को ऑटोमेटिक रन कर सकते हो। सो फ्रेंड्स आई होप कि वीडियो आपको अच्छा से समझ में आया होगा। फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो में कोई भी डाउट है तो आप डायरेक्ट हमें कमेंट करके बोल सकते हैं। आपका जो भी डाउट होगा मैं उसका लाइव ट्रेनिंग देकर आपको हेल्प करूंगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व करूंगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।